Hello guys, welcome back to my channel THEVIGOUR&VISIONBYKOMAL and welcome back to my another video guys, जिसमें आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ ढेर सारी आईलैशेस के साथ साथ मैं आप सबको ये भी बताने वाली हूँ कि अगर आप बिगिनर हैं और आपको आईलैशेस लगाना नहीं आता और आप बहुत ज्यादा नर्वस हो जाते हैं जब आपको आईलैशेस लगानी पड़ती हैं उस टाइम पे, तो आज मैं बिगिनर्स के लिए स्पेशली ये वाली वीडियो लेके आई हूँ, क्योंकि मैंने भी बिगिनर से ही स्टार्ट करा था और जब मैंने भी पहली बार आईलैशेस अप्लाई करी थी ना तो I was nervous कि मुझसे अप्लाई होगी या नहीं होगी। तो पहली बार तो मुझसे बहुत ही अच्छे से अप्लाई होगी थी, बट सेकंड टाइम मुझे बहुत ज्यादा मशक्कत करनी पड़ी थी। कई बार ऐसा होता है ना, कुछ चीजें पहली बार में बहुत अच्छे से हो जाती हैं एंड जब दूसरी बार करने जाओ तो फुस हो जाता है। तो वही हाल मेरे साथ भी हुआ था गाइस। तो मेरी कुछ थोड़े बहुत ट्रिक्स हैं अभी आईलैशेस को अप्लाई करने की एंड बहुत ही सिंपल वे में मैं आप सबको बताने वाली हूँ आज की अगर आप बिगिनर हैं तो कैसे आप आईलैशेस अप्लाई कर सकते हैं एंड कौन सी आईलैशेस आप सबको लेनी चाहिए जब आप एज अ बिगिनर होते हैं और आपने अभी आईलैशेस लगाना सीख ही रहे होते हैं, तो आपके पास कुछ ऐसी आईलैशेस होनी चाहिए जिसपे ना आप बहुत ज्यादा कंफर्टेबल हों। सबसे पहले तो वो हम बाद में बात करेंगे कि कौन सी आईलैशेस बिगिनर्स के लिए सबसे ज्यादा अच्छी होती हैं। अभी फिलहाल गाइस मेरी इस वाली वीडियो पे बढ़ने से पहले अगर आप सबने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज गाइस जाइए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसका नाम है THEVIGOUR&VISIONBYKOMAL and उसके साथ ही एक बेल बटन भी होगा गाइस, आप उस पर भी हिट कर देना ताकि जो भी मेरी वीडियोस की अपकमिंग नोटिफिकेशन हो वो आप सबको मिलती रहे। गाइस अगर आप सबको ये वाली वीडियो अच्छी लगे और इन्फॉर्मेटिव भी लगे तो please hit the like button on my this वाली वीडियो गाइस, और कमेंट करके मुझे जरूर बताना गाइस कि आप सबको मेरी ये वाली वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी और आपने ट्राई करके देखा या नहीं, जो मैं आप सबको मेथड बताने वाली हूँ आईलैशेस लगाने का। तो गाइस चलते हैं फटाफट से वीडियो की तरफ और स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले मैं अगर बात करूं आईलैशेस की तो मैंने ये देख सकते हैं आप, मेरे पास ह्यूज बॉक्स है आईलैशेस का और जिसमें सारी की सारी स्विस ब्यूटी की आईलैशेस हैं गाइस इस वाले पर्टिकुलर बॉक्स में। और मैंने ना जब भी स्विस ब्यूटी की आईलैशेस लॉन्च हुई थी ना, मैंने उसी टाइम पे सारी की सारी आईलैशेस वैसे ऑर्डर करना चाहती थी मैं उस टाइम पे, बट मैं नहीं कर पाई थी क्योंकि दो तीन वेरिएंट्स उनके ना जो थे आईलैशेस के वो आउट ऑफ स्टॉक चल रहे थे। तो दो तीन आईलैशेस को छोड़ के बाकी सारी की सारी आईलैशेस मेरे पास यहाँ इस पिटारे में है। मैं सबसे पहले ना आपको आईलैशेस के बारे में बताती हूँ। गाइस जब मैंने स्टार्ट करा था ना तो मैंने कौन सी आईलैशेस यूज करनी स्टार्ट करी थी वो मैं आप सबके साथ शेयर करती हूँ पहले। तो गाइस मेरी ना सबसे पहले वाली आईलैशेस कुछ ये वाली थी जो कि थी three pair eyelashes she glam की थी ये वाली आईलैशेस। और ये वाली जो आईलैशेस थी ना ये मैंने शीन से ऑर्डर करी थी। तो अगर के ना अभी आ, मुझे इसके बाद कोई भी आईलैशेस इतनी ज्यादा अच्छी नहीं लगती थी, तो मैंने ना ट्राई करा स्विस ब्यूटी के आईलैशेस को। और जो मेरी वीडियोस को रोज देख रहे हैं ना, उन्हें पता है कि मैं हमेशा आजकल जो भी आईलैशेस लगाती हूँ वो स्विस ब्यूटी का वेरिएंट ही होता है, कोई ना कोई आईलैश का। तो मेरी सबसे पहली जो आईलैशेस थी वो ये वाली थी और ये वाली जो आईलैशेस हैं बिल्कुल रियल हेयर होते हैं ना, वो वाली आईलैशेस हैं। तो अभी बात करूं मैं इन वाली आईलैशेस की कि ये वाली आईलैशेस कैसी हैं। सबसे पहले तो स्विस ब्यूटी की जो आईलैशेस है ना, ये पहली बार जब मैं ले रही थी ना तो थोड़ी सी स्केप्टिकल थी मैं इन वाली आईलैशेस को लेने से पहले कि पता नहीं शायद ये प्लास्टिक हेयर्स होंगे, आ, पता नहीं कैसी आईलैशेस होंगी, अच्छी भी होंगी या नहीं होंगी। बट मैंने रिस्क पे बहुत सारी आईलैशेस मंगवा ली थी। I think मैंने ना एक आईलैश पहले मंगवा के देखी थी स्विस ब्यूटी की, उसके बाद मैंने बाकी की सारी आईलैशेस ऑर्डर करी थी। तो ये सीन था मेरे साथ जब मैंने स्विस ब्यूटी की आईलैशेस परचेज करनी थी। तो गाइज इसकी जो स्विस ब्यूटी की ये वाली आईलैशेस है ना, लिटरली ये वाली सारी आईलैशेस ना बिल्कुल ऐसे फील होगा जैसे रियल हेयर्स हैं। एंड आप जब इन्हें अप्लाई करते हो तो बिल्कुल भी फेकनेस वगैरह फील नहीं होती है। तो सबसे पहली टिप गाइस कि अगर आप कोई भी आईलैशेस चुन रहे हो तो ऐसी चुनिए जो आपकी आंखों पे लगी हुई ना ऐसे ना लगे कि फेक लग रही है। बहुत ज्यादा फेक नहीं लगनी चाहिए, मतलब कि अब ऑब्वियस सी बात है अगर आईलैशेस लगाएंगे तो इतना तो होगा ही ना भी आईलैश लगाइए, बट आप अपने अकॉर्डिंग कुछ ऐसी आईलैशेस लीजिए जो कि प्लास्टिक की हेयर्स वाली ना हो आईलैशेस। एंड दूसरा कि अगर आप आईलैशेस लेने जा रहे हो ना तो थोड़ी सी आईलैशेस ना एक बार मैं बताती हूँ कैसी आईलैशेस की बात कर रही हूँ, तो एक बार कुछ इस तरह की आईलैशेस लीजिए, ये ना थोड़ा सा ओरिजिनल आई लैशेस का इफेक्ट देती हैं। तो ऐसे वाली आईलैशेस ना सबसे पहले अगर आप बिगिनर है तो ऐसी वाली आईलैशेस पे जाइए आप, और उसके बाद आप कोई भी आईलैशेस जैसे ये वैम्पी काइंड ऑफ थोड़ी सी लुक दे रही है ये वाली आईलैशेस, आप ऐसी आईलैशेस पे उसके बाद जाइए, क्योंकि मेरा मानना यही है कि अगर हम बिगिनर है ना तो हमें थोड़ी सी जो ओरिजिनल आईलैशेस होती है ना, जो हमारी आईलैशेस की तरह ही हो, थोड़ी सी पतली हो और बहुत ज्यादा घनी ना हो, वैसी आईलैशेस को यूज करना स्टार्ट करिए। एंड उसके बाद जैसी मर्जी आईलैशेस आप अप्लाई करिए। एंड गाइज अगर मैं बात करूं इन वाली आईलैशेस की तो मैं आप सबको बताती भी जाऊंगी कि कौन कौन से वेरिएंट है। सबसे पहले ये वाला है मेरे पास जो कि है पॉश, कुछ इस तरह से है ये वाली आईलैश। तो जो सेकंड वन है वो है गरीसा, I don't know मैंने प्रोनाउंस सही करा है या नहीं गाइस, गरीसा काइंड ऑफ है, कुछ इस तरह से है, बहुत ही प्यारे वाली आईलैशेस है ये वाली। तो अभी आती है थर्ड आईलैश जो कि है एम्बो। मैं बहुत ज्यादा बार यूज कर चुकी है इस आईलैश को, अपनी वीडियोस में काफी ज्यादा प्रिटी लगती है ये वाली आईलैश लगी हुई। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट आई लैश की तरफ जो कि है Nubia. This was my first eyelash जो मैंने परचेज करी थी स्विस ब्यूटी की। तो this is the Nubia and बहुत ही प्यारे वाली आई लैशेज है, काफी ज्यादा लेंथनिंग वाली आई लैशेज है ये वाली। तो नेक्स्ट जो है वो है रूज, जो कि बहुत ही प्यारी एक ऐसे कह सकती हूँ जो आप रूटीन में वियर कर सकते हैं ना वैसी आई लैश है ये वाली। तो आप अगर कहीं पार्टी में भी जा रहे हो, आपको नहीं चाहिए कि बहुत ज्यादा ग्लैमरस दिखे आप, तो आप ऐसी वाली आई लैशेज यूज कर सकते हैं जो कि है रूज। तो मुझे काफी ज्यादा पसंद है ये वाली आई लैश भी। और नेक्स्ट है नोर, जो कि कुछ इस तरह की है। और प्रोनाउंसिएशन पे प्लीज गाइस मत जाना, क्योंकि कई बार ऐसा होता है नहीं प्रोनाउंसिएशन सही कर पाते। तो ये है नियर नोर, जो कि कुछ इस तरह से है। ये भी बहुत प्रिटी वाली आईलैश है और मुझे थोड़ी सी ना वैम्पी वाली आईलैशेस ज्यादा पसंद हैं। तो ये है नेक्स्ट वाली आईलैश जो कि है Nova and this is a very pretty eyelash. और ये भी आप रूटीन वाली आईलैश है और रूटीन में यूज कर सकते हो ऐसी वाली आईलैशेस को आप। तो अभी बात करते हैं नेक्स्ट आईलैश की जो कि है डिएगो, कुछ इस तरह की है ये वाली आईलैश। आप देख सकते हैं सभी के सभी बहुत ज्यादा डिफरेंट है एक दूसरे से। तो ये आती हैं थोड़ी सी ज्यादा ही वैम्पी काइंड ऑफ, या कह सकते हैं फुलर काइंड ऑफ जो आईलैशेस होती है ना वो वाली है। ये है बॉसी, कुछ इस तरह से है। ये आप देख सकते हैं फुलर है, बिल्कुल फुलर है, कहीं पे भी कोई स्पेस नहीं है इस वाली आईलैश में। तो this is the next. And जो नेक्स्ट आ रही है वो है विंकी। ये भी काफी ज्यादा प्रिटी वाली आईलैश है, आप देख सकते हैं। अगर आप आ, मतलब कहीं जाते हैं ना तो डेफिनेटली ओकेजन वगैरह पे जाते हैं तो ऐसी वाली आईलैशेस भी अप्लाई करके जा सकते हैं। और जो मैंने पहले दिखाई ना ऐसी वाली आईलैशेस, अगर आप ब्राइड टू बी हैं तो आप ऐसी वाली आईलैश पे जा सकती हैं जो कि थोड़ा सा अच्छा इफेक्ट देती हैं। वैसे सारी की सारी अच्छा इफेक्ट देती हैं, बट आ, मैं बात कर रही हूँ अगर ब्राइड हैं तो थोड़ी सी fuller kind of eyelashes पे आप जा सकते हैं और लेंथनिंग भी काफी अच्छी हो वैसे आईलैशेस पे भी जा सकते हैं आप। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट जो कि है रिबेल। अगेन ये वाली फुलर है बिल्कुल और बहुत ही ज्यादा प्रिटी वाली आईलैशेस है ये वाली, मुझे बहुत ज्यादा पसंद है ये वाली आईलैश। वैसे मुझे सारी की सारी आईलैशेस के वेरिएंट्स पसंद हैं जितनी भी मैंने ले रखी है, आधी मैं आईलैशेस यूज भी कर चुकी हूँ अपने वीडियोस में। तो this is the next eyelash जो कि है वैम्प। तो this is the vamp variant, कुछ इस तरह से एंड काफी प्रिटी वाली है ये वाली आईलैशेस भी। और अभी आती है बारी नेक्स्ट वाली आईलैश की जो कि है रॉयल, कुछ इस तरह से है गाइज ये। मैं आपको जो आईलैश लगाने लगाऊंगी ना अपनी आईज पे, मैं वो आपको जूम करके जरूर दिखा दूंगी कि कैसा उनका जो हेयर्स हैं उनमें आईलैशेस में वो कैसे हैं। तो This is the next और अभी आती है नेक्स्ट जो कि है IC this is also very pretty वाली आईलैश और ये वाली आईलैश को ना मैं बहुत ज़्यादा बार यूज़ कर चुकी हूँ, तब करके थोड़ी सी गंदी लग रही है ये वाली आईलैश तो ये है मेरी सेकंड लास्ट और लास्ट वाली ना हिलरी रोडा की है मेरे पास। तो मेरे साथ हुआ गया था वो मैं आप सबको <laughs> बताती हूँ। तो गाइज़ ये हुआ था कि मैंने ना आई लैशेज ऑर्डर करी और आ, मैंने सारी की सारी स्विस ब्यूटी की आई लैशेज ऑर्डर करी बट अनफॉर्चुनेटली उनके पास एक जो वेरिएंट था स्विस ब्यूटी का वो शायद आउट ऑफ़ स्टॉक था तो करके उन्होंने जो मिलती जुलती उससे आई लैश थी ना वो उन्होंने मुझे सेंड कर दी थी क्योंकि मैंने कस्टमर केयर से फ़ोन करके पूछा था। सो, उन्होंने यही बात बताई थी मुझे जो मैं आप सबको बता रही हूँ। तो मेरे साथ ना एक्सपीरियंसेस होते रहते हैं थोड़े बहुत कुछ ना कुछ। जब भी मैं कप्स एंड लैशेस से स्पेशली शॉपिंग करती हूँ तब गाइस तो this is the Hilary Rhoda वाली आई लैशेस तो this is the Hilary Rhoda वाली आईलैश और this is the last eyelash जो कि हाँ ये है फाइव डी ट्वेंटी सेवन कुछ इसका शेड नंबर होगा समथिंग तो ये वाली सारी की सारी आई मुझे 99 पर पीस पे मिली थी गाइज़ तो मैं कहूँगी कि अगर आप ये वाली आई को ट्राई करना, अगर आप बिगिनर है ना तो डेफिनेटली आपको इनमें से कोई भी आईलैश मंगवा के ट्राई करके ज़रूर देखनी चाहिए गाइज़ और अभी बात करूँ अगर मैं सेकंड पॉइंट की अपने आज हम ये वाली आई लैशेज यूज़ कर लेते हैं गाइस अभी बात करते हैं हमारा सेकंड पॉइंट जो कि है आई लैशेज के रिगार्डिंग तो मैं ना पहले आपको ओपन करके दिखाती हूँ कि ये वाली आई लैशेज कैसी हैं। ये आप देख सकते हैं। बिल्कुल guys original hair kind of eyelashes है ये। और ऐसा फेक सा फील नहीं होता जब भी मैं स्विस ब्यूटी की आई लैशेज को अप्लाई करती हूँ तब। तो करके मुझे ये वाली आई लैशेज कुछ ज़्यादा पसंद है और कुछ इस तरह से हैं। एंड गाइज़ मेरी दूसरी टिप ये है कि आपको ना अगर आप बिगिनर है ना तो आप थिक वाला बैंड की तरफ़ जाइए। दिख रहा होगा थोड़ा सा थिकर काइंड ऑफ़ वॉन्ड है ना तो ये वाला जो वॉन्ड होता है ना, ये हमेशा आपको थिक ही लेना चाहिए। इस वाली जो आईलैश का है ना, वो बैंड काफ़ी ज़्यादा थिक है। तो अगर आप बिगिनर हैं तो पहली बात तो आप इतना ध्यान रखिए कि आपको ना थोड़ा सा जो बैंड हो ना आईलैश का, वो थोड़ा सा थिक हो, ताकि आप ना इजीली आप कैरी कर सकें उस वाली आईलैश को इजीली और एक आईलैश कुछ इस तरह से होती हैं। मैं दिखाती हूँ भी पतले वाला क्या होता है। जब आप बिगिनर होते हैं तो प्लीज़ ऐसी वाली आईलैशेस पे मत जाइए, क्योंकि थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है ऐसी वाली आईलैशेस को अप्लाई करना। बट I will suggest कि अगर किसी का बैंड थिक है तो वैसे वाली आईलैशेस पे आप जाइए और आपको बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा आईलैशेस के साथ काम करना गाइस तो this is my second tip और गाइस सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है आई लैशेस के ग्लू की, क्योंकि उस पर डिपेंड करता है कि हमारी आई कितने घंटे तक हमारी आँखों पे टिकने वाली हैं गाइस। तो मैं जो ग्लूज आप सबको दिखाने वाली हूँ वो है ये वाली। प्लीज इनकी पैकेजिंग पे बिल्कुल भी मत जाना गाइस, क्योंकि बहुत ज्यादा यूज करा है इन्हें <laughs> मैंने, तो करके इनकी हालत कुछ ऐसी है। सबसे पहले मैंने डुओ वाली आईलैश ग्लू यूज करनी स्टार्ट करी थी, वो इतनी ज्यादा अच्छी नहीं है बट काम चलाऊ है गाइस। अगर आप बिगिनर है ना तो आप एक बार वो वाली आईलैश ग्लू लीजिए और उससे अपनी आईलैशेस को आ, मतलब फेक आईलैशेस को अप्लाई करना स्टार्ट करिए। तो आप जब कैरी टू हो जाएँगे ना आईलैशेस को अप्लाई करने में, तब आप ऐसे वाली ग्लूज को परचेज करना। और ये वाली दोनों की दोनों ग्लूज बहुत ज्यादा अच्छी हैं गाइज, और इनसे एक बार अगर आईलैशेस को चिपका लो ना तो वाकई में जब तक आप खुद नहीं उतारोगे तब तक आपकी आईलैशेस कहीं पे भी नहीं जाने वाली गाइज। तो ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस भी है इन वाली ग्लूज के साथ। और मैंने एक और ग्लू भी मंगवा रखी है, वो जब मैं यूज करूँगी तो डेफिनेटली मैं उसके बारे में भी आप सबको बताऊँगी कि वो वाली आईलैश ग्लू कैसा वर्क करती है गाइज। बट ये वाली जो दोनों ग्लूज है बहुत अच्छा वर्क करती हैं। जो फर्स्ट है वो मिस क्लियर की है, और मिस क्लियर की आईलैश ग्लू के बारे में सुना भी होगा, वाकई में ये आईलैश ग्लू बहुत ज्यादा अच्छा वर्क करती है। और सेकंड है यूरोप गर्ल की आईलैश ग्लू, ये मेरी ऑलमोस्ट खत्म होने वाली है। दिस इज द रीजन कि मैंने थर्ड परचेज करी है और मैं कुछ नया ट्राई करना चाहती थी, इसलिए मैंने कुछ आ, अलग ब्रांड की मंगवाई है। तो डेफिनेटली मैं वो भी शेयर करूँगी कि कैसा वर्क करती है। बट ये वाली आईलैश ग्लू बहुत ज्यादा अच्छा वर्क करती है गाइस। अगर इस वाली ग्लू को आपने अप्लाई करा है ना अपनी आईलैश पे, तो 24 घंटे तक भी आपकी आईलैशेस कहीं पे भी नहीं जाने वाली गाइस, जब तक आप खुद पकड़ के नहीं उतारेंगे तब तक नहीं जाएँगी। तो ये होगी आईलैश ग्लू के बारे में बात। सबसे पहले ना मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी थी पहले पहले जब मैंने अपने चैनल स्टार्ट करा कि आईलैशेस कैसे अप्लाई करते हैं, क्योंकि मैं भी बिगिनर थी और मुझे भी नहीं पता था कि कैसे आईलैशेस अप्लाई करते हैं। बट मैंने अब एक बार वीडियो देख सकते हैं, दो बार देख सकते हैं, करना तो हमें खुद को ही होता है गाइस। तो बहुत ज्यादा ट्राई करी और मुझे बहुत ज्यादा दिक्कतें भी आई आई लैशेस को अप्लाई करने में। तो कई बार सही अप्लाई हो जाती थी, कई बार नहीं होती थी। बट आ, मुझे बेसिकली क्या प्रॉब्लम आती है, मुझे यहाँ से आईलैश जो है ना वो स्टिक ऊपर की तरफ हो जाती थी, तो ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा मैंने फेस करी है। तो उसी को ओवरकम करेंगे आज हम कि कैसे हम आईलैश को परफेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। तो पहले तो गाइस ऐसे आईलैश ले लीजिए, और मैं ना प्रेफर करती हूँ कि अगर मैं कोई ग्लू ले रही हूँ ना उसमें इटसेल्फ उसका वॉन्ड हो, ताकि ना मुझे अलग से हाथ पे निकाल के लगाने की जरूरत ना पड़े। तो मैं डायरेक्टली ना इस वाले को लेती हूँ और डायरेक्टली जो इसका वॉन्ड है ना गाइस, ये वाला वॉन्ड, यहाँ पे मैं इक्वली इसे डिस्ट्रीब्यूट कर दूँगी ये वाली ग्लू को।
अभी मैंने इस तरह से वॉन्ड पे अप्लाई कर ली इसके। तो अभी मैं इसे क्या करूँगी, मैं थर्टी से फोर्टी सेकेंड्स तक मैं इस वाली आईलैश को ऐसे ही नीचे रख दूँगी। एंड गाइस थर्टी सेकेंड्स के लिए इसलिए वेट करना होता है ताकि थोड़ी सी हमारी जो ग्लू है ना वो सूख जाए और हम अच्छे से वर्क कर सके अब हमारी आईलैश पे। एंड गाइस बहुत सारे लोग ना ऐसी चीजों को रेकमेंड करते हैं जो कि है ट्वीजर, बट मैंने ना अपना एक्सपीरियंस करा है, जब भी मैं ट्वीजर से अप्लाई करती हूँ ना तो मैं अपनी आईलैश को बहुत अच्छे से स्टिक नहीं कर पाती हूँ, बट रैदर देन जब मैं अपने फिंगर्स का यूज करती हूँ। तो गाइज सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि हम जिसमें कंफर्टेबल है ना अप्लाई करने में अपनी आईलैशेस को, हमें वैसे अप्लाई करना चाहिए। अगर आपको ट्वीजर से आसान लगता है करना तो आप ट्वीजर से करिए, बट मुझे अपनी फिंगर्स से लगाना ज्यादा इजी लगता है आईलैशेस को, तो अप्लाई करते हैं ऐसे। तो गाइस सबसे पहले ना क्या करो, आप मिरर ले लो कोई भी और अपनी आईलैश को, अपनी आईलैश के जो आईलैशेस होते हैं ना बिल्कुल वहीं पे लेके जाना है हमें हमारी आईलैशेस को, एंड ऐसे बीच में रख देना है आईलैशेस को। सबसे पहले आपको सेंटर से ही काम करना है। मैंने अभी सेंटर में लगा दिया है एंड अभी मैं पीछे वाली जो आईलैश है ना वहां पे मैं फोकस करूंगी ताकि मैं अपनी आईलैश को एक बार स्टिक कर सकूं गाइस। सो ये देखिए मैंने यहाँ से पीछे से अपनी आईलैश को स्टिक कर दिया है एंड अभी मैं क्या करूंगी, अपनी फिंगर से ना आगे की तरफ आईलैश को लेके आऊंगी एंड आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आईलैश आपके अप्लाई हो जाएगी। और अगर आपको लग रहा है ना कि आपकी आगे से अच्छे नहीं हुई अप्लाई, तो आप ऐसे करके दबाइए आगे की तरफ आईलैशेस को, और इससे क्या होगा ना वो वाली आईलैश बिल्कुल परफेक्टली लग जाएगी गाइस। और मैं आप सबको ये भी बताने वाली हूँ कि आप कैसे फेकनेस, जैसे अभी थोड़ा सा लग रहा है ना यहाँ पे कि कुछ भी नहीं है और थोड़ा सा ऐसे थोड़ा सा दे रही है फेक ना फेकनेस का, तो वो, वो वाली चीज का भी मैं आप सबको सोल्यूशन जरूर बताने वाली हूँ गाइस। तो आप ऐसे करके आईलैश को अप्लाई कर लीजिए एंड अपनी आईलैशेस को ना, अपनी जो ओरिजिनल आईलैशेस है एंड फेक आईलैशेस है दोनों को ऐसे इक्वली प्रेस करिए ताकि जो हमारी आईलैश है ना वो उतरे ना। इस वाली आईलैश को भी अप्लाई कर लेते हैं फटाफट से एंड सेम प्रोसीजर फॉलो करना है गाइस। एंड ऐसे अप्लाई करके ना आपको पहले अपना बैक से आईलैश को अच्छे से स्टिक करवाना है एंड then front पे हम आईलैशेस को स्टिक करेंगे। And this is done guys. और अब देख सकते हैं मुझसे ना हमेशा क्या होता है, इस वाली आई पे बहुत ही अच्छे से लगती है आईलैश, और कई बार ना मुझे आगे से प्रॉब्लम होती है इस वाली आईलैश पे, बट आप देख सकते हैं दोनों आई लैशेज पे अच्छे से स्टिक हो गई हैं अभी। और अभी अगेन हम इसे क्या करेंगे, प्रेस करेंगे ताकि हम हमारी फेक आई लैश है ना वो उतरे ना। अभी नेक्स्ट स्टेप होने वाला है मस्कारा गाइस। जब भी हम आप आई लैशेज अप्लाई करते हैं फेक वाली तो डेफिनेटली आपको ना अपनी जो ओरिजिनल आई लैशेज है और फेक आई लैशेज है उन्हें इकट्ठा करने के लिए आपको ना मस्कारा जरूर अप्लाई करना चाहिए, उससे ना और ज्यादा अच्छा इफेक्ट पड़ता है आईज पे। एंड इससे क्या होगा ना, हमारी आईलैश जो हमारी ओरिजिनल आई लैशेज है एंड फेक आई लैशेज है दोनों इकट्ठे हो जाएंगे और फेकनेस नहीं लगेगी। अगर आप आई लैशेज अप्लाई कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको आईलाइनर अप्लाई करना चाहिए। उससे क्या होता है ना, जो हमारी आई लैशेज का बॉन्ड होता है ना वो छिप जाता है। तो अभी मैं क्या करने वाली हूँ, यहाँ से ना थोड़ी सी मेरी खाली खाली सी आई लैश लग रही है ना, तो मैं इससे क्या करूंगी, अभी आईलाइनर लगाऊंगी और ये वाली जो सारी चीज है ना वो आपको परफेक्टली दिखने वाली है उसके बाद। आप देख सकते हैं, दैट्स इट। अभी आपको ऐसा लग रहा था जैसे मैंने फेक आई लैश अप्लाई करी हुई है, और अभी सडनली जब मैंने आईलाइनर जब अपना इनर कॉर्नर्स पे अप्लाई करा तो आप देख सकते हैं एक नेचुरल सा इफेक्ट देने लगी है अब ये। And same as it is मैं यहाँ पे भी कर लेती हूँ। एंड दैट्स इट गाइज। अभी जो मेरी आई लैशेज है ना बिल्कुल परफेक्टली लग रही हैं एंड बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा कि मेरी, अ, जो ओरिजिनल आई, अ, आई लैशेज हैं और जो फेक आई लैशेज है वो अलग अलग हैं। आप देख सकते हैं। So guys, uh, this is the way to apply eyelashes, जो कि है मेरा तरीका और जो मैंने सीखा uh, कर करके eyelashes apply. So that was it for my today's video. I hope कि आप सबको मेरी ये वाली आई लैशेज जो मैंने आप सबको बताया अपना तरीका आई लैशेज लगाने का, ये आप सबको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगने के साथ साथ इंफॉर्मेटिव भी लगा होगा गाइस। अगर अच्छा लगा हो और इंफॉर्मेटिव लगा हो तो please hit the like button on my this वाली video and also share my this video to your family members and your friends and please subscribe to my channel guys, THEVIGOUR&VISIONBYKOMAL, for more such informative videos. And उसके साथ ही एक बेल बटन भी होगा गाइस सब्सक्राइब बटन के साथ, तो आप उस बेल बटन पे भी हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि जो भी मेरी वीडियोस की अपकमिंग नोटिफिकेशन हो वो आप सबको मिलती रहे। सो गाइस मिलती हूँ मैं आप सबसे मेरी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye guys and thank you.